नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इन्फिनिटी नॉलेज में। तो दोस्तों, आप सभी को ये बात तो अब तक पता चल ही गई होगी कि कल ही चाइना की तरफ से पाकिस्तान को टाइप 054 नाम की फ्रिगेट सौंप दी गई है। लेकिन अब पाकिस्तान की नेवी को मजबूत करने के लिए एक और देश सामने आ चुका है और दोस्तों, इस देश का नाम है तुर्की। और दोस्तों, इस वीडियो में हम यही डिस्कस करने वाले हैं कि क्या आने वाले टाइम में पाकिस्तान की नेवी भारत की नेवी को बीट कर पाएगी या नहीं कर पाएगी। तो दोस्तों, ग्लोबल फायर इंडेक्स के अनुसार फिलहाल के टाइम में देखा जाए तो भारत ही दुनिया की चौथी सबसे बड़ी महाशक्ति है और वहीं इस लिस्ट में पाकिस्तान का नाम दसवें नंबर पर आता है। और यहीं पर अगर हम पाकिस्तान के रक्षा बजट और भारत के रक्षा बजट की बात करें तो दोनों ही रक्षा बजट में करीब चार गुना का अंतर होता है। और दोस्तों, भारत का रक्षा बजट चार दशमलव अठहत्तर लाख करोड़ रुपए है। वहीं अगर पाकिस्तान के रक्षा बजट की बात करें तो पाकिस्तान का रक्षा बजट एक दशमलव सैंतीस लाख करोड़ रुपए है। और वहीं अगर हथियार खरीदने की बात करें तो पाकिस्तान भारत से इस रेस में काफी पीछे है। भारत पाकिस्तान से करीब 10 गुना ज्यादा हथियार दूसरे देशों से खरीदता है। और दोस्तों, इस लिस्ट में भारत की नेवी और पाकिस्तान की नेवी के बीच अगर कंपैरिजन करें तो भारत के पास करीब दो एयरक्राफ्ट कैरियर हैं, लेकिन वहीं पर पाकिस्तान के पास एक भी एयरक्राफ्ट कैरियर नहीं है। और भारत के पास नौसैनिक युद्धपोत करीब दो सौ पिचासी हैं, वहीं पाकिस्तान के पास केवल 100 ही नौसैनिक युद्धपोत हैं। भारत के पास करीब 16 डीजल इलेक्ट्रिक पनडुब्बियां हैं, वहीं पाकिस्तान के पास केवल 9 ही पनडुब्बियां हैं। और भारत के पास एक स्पेशल न्यूक्लियर पावर पनडुब्बी भी है, लेकिन पाकिस्तान के पास एक भी न्यूक्लियर पावर पनडुब्बी नहीं है। भारत के पास करीब 13 फ्रिगेट्स हैं, वहीं पाकिस्तान के पास 8 फ्रिगेट्स हैं। भारत के पास करीब 13 टर्मिनल पोर्ट्स हैं, लेकिन पाकिस्तान के पास केवल दो ही टर्मिनल पोस्ट हैं। और दोस्तों, आप सभी को ये बात भी काफी अच्छे से पता ही होगी कि अभी कुछ दिन पहले ही भारत ने अपने आईएनएस विक्रांत को बनाकर पूरी तरीके से तैयार कर लिया है और अब आईएनएस विक्रांत के ट्रायल्स भी चल रहे हैं और उम्मीद ये की जा रही है कि आने वाले अगले साल तक आईएनएस विक्रांत पूरी तरीके से भारतीय नेवी में आने के लिए तैयार हो जाएगा। और दोस्तों, अभी हाल ही में ही तुर्की और पाकिस्तान के बीच में एक डील हुई है और इस डील में पाकिस्तान तुर्की से एडा क्लास की कॉन्वेट लेने वाला है और तुर्की पाकिस्तान को दो फ्रिगेट तो तुर्की से ही सप्लाई करेगा और बची हुई दो फ्रिगेट पाकिस्तान के कराची में बनाई जाएंगी। और तुर्की की तरफ से इन फ्रिगेटों को स्पेशली ही surveillance, early warning system, surface to surface मिसाइल और सरफेस टू एयर मिसाइल और एंटी सबमरीन मिसाइल, ये सभी के सभी हथियार तुर्की की तरफ से अपनी इन फ्रिगेट में लगाए गए हैं, जो कि आने वाले टाइम में भारत के लिए बड़ी दिक्कत खड़ी करने वाले हैं। और दोस्तों, अब से कुछ देर पहले ही हमने आपको वीडियो बनाकर बताया था कि पाकिस्तान ने चाइना के साथ भी चार फ्रिगेट की डील की थी और इस डील में से पहली फ्रिगेट तो चाइना ने कल ही पाकिस्तान को सौंप दी है और इस फ्रिगेट का नाम है टाइप 054। और दोस्तों, पाकिस्तान और चाइना के बीच ये डील सात अरब डॉलर की हुई थी। और दोस्तों, फोर्ब्स की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग ये भी दावा किया जा रहा है कि आने वाले कुछ सालों के अंदर पाकिस्तान की तरफ से चाइना से टाइप 039 क्लास की करीब आठ पनडुब्बी भी पाकिस्तान चाइना से लेने वाला है। और दोस्तों, आने वाले टाइम में चाइना और पाकिस्तान भारत को अरब सागर और हिंद महासागर में घेरना चाहते हैं, इसीलिए ही चाइना और तुर्की की तरफ से पाकिस्तान की नेवी को मजबूत किया जा रहा है, जो कि आने वाले टाइम में भारत के लिए बड़ी दिक्कत खड़ी करने वाला है। Thanks for watching this video, have a good day.